Hi friends, मैं Ram Chandra Prajapati और आप देख रहे हैं आपका अपना channel RS online zone. दोस्तों, आज मैं हाजिर हूं फिर से एक नए वीडियो के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने max life insurance के policy में अपने रजिस्टर्ड email id को कैसे change कर सकते हैं। दोस्तों, max life insurance से रिलेटेड मैंने कई सारे वीडियोज़ बनाए हुए हैं। उन सभी वीडियोज़ का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाके मेरे सभी वीडियोज़ को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपने मोबाइल या computer में गूगल ओपन कर लीजिए। उसके बाद सर्च बॉक्स में max life insurance लिख के सर्च कीजिए। यहाँ पे आपको max life insurance के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा। इस लिंक पे क्लिक कर दीजिए। थोड़ी ही देर में max life insurance की ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाएगी। अगर यह काम आप अपने मोबाइल पे कर रहे हैं तो अपने मोबाइल को डेस्कटॉप मोड में सेट कर लीजिए। उसके बाद कस्टमर लॉगिन वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे अपना रजिस्टर्ड mobile number भर दीजिए। रजिस्टर्ड mobile number भरने के बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ भर दीजिए। आपका जो mobile number max life insurance पे रजिस्टर्ड है और आप अगर उस पर व्हाट्सएप चलाते हैं और अपने policy से रिलेटेड अपने व्हाट्सएप पे update चाहते हैं तो इस चेक बॉक्स पे टिक कर दीजिए। उसके बाद कंटिन्यू वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। थोड़ी ही देर में आपके रजिस्टर्ड mobile number और रजिस्टर्ड email id पे चार डिजिट का ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को दोनों में से किसी से देख के यहाँ पे भर दीजिए। ओटीपी भरने के बाद लॉगिन वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। इस तरह से थोड़ी ही देर में आप max life insurance के अपने अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। अब व्यू policy डिटेल्स वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। आपके स्क्रीन पे आपके policy का डिटेल आ जाएगा। उसके बाद पर्सनल वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। दोस्तों, आपसे एक छोटा सा अनुरोध है, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। उसके बाद बेल आइकन की घंटी को दबा दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाली नई नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। अगर मेरे वीडियो से रिलेटेड कोई जानकारी चाहिए तो मेरे कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर करें। आपके सभी कमेंट्स और सजेशंस का मेरे चैनल पे स्वागत है। उसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल्स वाले टैब में आपको यहाँ पे आपका रजिस्टर्ड email id दिखने लगेगा। इस email id को change करने के लिए एडिट वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए।
जिस नए email id को आप यहाँ पे रजिस्टर्ड करना चाहते हैं, उस email id को यहाँ पे भर दीजिए। उसके बाद change email वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। आपके स्क्रीन पे एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा, कंफर्म वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। अब आपके रजिस्टर्ड mobile number और रजिस्टर्ड email id दोनों में चार डिजिट का ओटीपी भेज दिया जाएगा। दोनों में से किसी से भी ओटीपी को देख के यहाँ पे भर दीजिए। ओटीपी भरने के बाद update माय डिटेल्स वाले टैब पे क्लिक कर दीजिए। इस तरीके से आपके द्वारा email id को change करने के एप्लीकेशन का रिक्वेस्ट सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा और एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट होने के बाद आपके स्क्रीन पे कंफर्मेशन मैसेज भी आ जाएगा। Thank you.